सब्सक्राइब जो अच्छी बात है इनमें आपको waterproof मिल जाते हैं यह IPX7 waterproof यहाँ पर आपको मिल जाते हैं तो हेलो एन वेल्कमेर गाईज कैसे आप सब्लोग आए वो आप सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब तो आज की स्टूडिया में हम Bolt के जो latest Airbus TWS का launch हुए है Bolt Audio & Core उनकी हम unboxing करेंगे box content देखेंगे साथे साथ review भी करेंगे इन Airbus TWS का जो अच्छी बात है Bolt ने इनमें quad mic दिया है दोजा रुपे के टीलबस है तो mic and cooling test तो बनता है तो वो test भी हम कर लेंगे और साथे साथ gaming bass test battery life charging time in Airbus TWS का हम discuss कर लेंगे इस वीडियो में मेरे नाम है सुरब आप देखेंगे मेरा YouTube चैनल जेयर स्टैक चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं लेकिन अगर अभी तड़ चैनल को सब्स्राइब नहीं के तो प्लीज यार गईज चैनल को सब्स्राइब कर लेजिए देख लेते box content unbox कर लेते हैं हमारे latest यह वर स्टीबलेस का तो यह आउटर पैकिंग हमें कुछ स्टाइब से मिलती है हम इसको कट कट लेते हैं तो यह हमने जो है box and core का यह box है निकाल लिया है जो यह प्लास्टिक है इसको भी रिमूव कर लेते हैं जो अच्छी बात है इनमें आपको waterproof मिल जाते हैं यह ipex 7 waterproof यहाँ पर आपको मिल जाता है water resistant नहीं है बाट Bluetooth 5.0 की ही पेरिगां पर दे हुई है इसको अन्बोक्स कर लेते हैं देख लेते हैं box content तो आपको सामने के तरफ बॉल्ट ओडियो का एक booklets kind of मिलते है booklets नहीं पर आपको इसमें मिल जाते हैं साइड में रख लेते हैं यह accessories आपको मिल जाती है and accessories भी हम देख लेते हैं क्या कि आपको यहां पे बॉल्ट की और से मिलता है expectations एक type-c cable and आपको कुछ extra air tips मिल जाते हैं okay तो अगर आप default air tips से खुस नहीं हो comfortable नहीं है तो आप चेंज कर सकते हैं यह आगे आपके बॉल्ट के जो है audio and core दिखने में काफी सही है गाइज एंड काफी premium kind of premium तो नहीं बोलोगा काफी अच्छा box यहां पर बिल दिया हुआ है box overview कर लेते हैं पीछे की तरफ आपको type-c charging मिलती है यहां पर आपको LED light मिल जाती है यह charging के लिए ही है ओके उपर आपको bolt audio का यहां पर लोगों बना हुआ है नीचे की तरफ खाली है इंसाइड में कुछ भी नहीं आपको मिलता यह यह बत्स आपके हैं अगर आप फर्स टाइम इनको यूज कर रहें गाई तो मैं आपसे यह request करूँगा आप जो यह plastic लगा ह हुआ है इसको remove कर ले carefully ओके जब तक प्लास्टिक आप remove नहीं करेंगे तब तक आप इनको connect नहीं कर पाएंगा अपने smartphone और के साथ तो यह plastic में रिमूव कर दिया और मैं आपको difference दिखा देता हूं आप इनको put करेंगे उसके बाद and देख लीजे जो light है उसके बाद जलने लगी है दूसरे में light नहीं जल रहे है और जिब तक यह नहीं आप remove करेंगे यह नहीं जलेगी तो connectivity के लिए अपका important हो जाता है क्योंकि charging pin यहां पर covered है आपकी ओके तो देख लेते हैं आपके दोनों earbuds यहां पर धंक से attach हो चेके connect हो चेके and earbuds का ओर्रू कर लेते हैं तो गय microphone जो है अंदर की तरफ यह वाला portion में यह मिलता है and dual tone design यहां पर दिया हो है and अगर मैं इनकी बात करो तो glossy finish है बाहर आपको matte finish मिल रहे है okay and अंदर की तरफ glossy finish है dual tone design आपको मिल जाता है तो दिखने में काफी सही है comfortable देख लेंगे कि comfortable आया नहीं है बट उससे पहले हम इनको अपने smartphone के साथ pair कर लेते हैं pairing process भी हम देख लेंगे इस वीडियो में and अगर आपको pairing process नहीं देखना तो आप skip कर सकते हैं यह later on okay तो मैं अपने करण जो device है उनको scan करके देता हूं and scan कर लेता हूं bolt के and core as usual device name यहां पर आज गया okay तो connecting and pairing काफी इजी थी 80% बैटरी यहां पर बची हुए हम इनको देख लेते हैं comfortable है या नहीं है तो guys pairing process हमने देख लिया जान लिया अगर pairing process आप उलड़ी देख चुके हैं आपको पता है then हम देख लेते कि इतनी comfortable है तो आप comfortable अगर बात करें तो guys है यहां पर आपके दूसरे यह वास नोइस वी एस 103 की बात करो तो वो मुझे प्रेटी मच अच्छे लग रहे हैं एंड यह महीं काफी रंक से फिट हो जा रहें बट इनमें थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि कहीं गेरना जाएं उस टाइब की feeling आ रहे हैं बर स्टील ओक को sound and bass bass पे ही purchase करते हैं तो वो हम देख लेते हैं कि कितनी अच्छी आपको यहां पर sound quality इन टीलबेस अबस से मिल जाते हैं तो उसके लिए मैं आपको music सुनाऊंगा full volume पे and वो आप नहीं पर देख सकते हैं कितना louder है या नहीं है तो इस हमने sound यहां पर सुनी sound quality मुझे अच्छे लगी अगर बास quality के मैं बात कुरू बास quality आपको नहीं idea लगेगा कि कैसी है बट मैंने दोनों इनका experience भी के sound quality भी experience किये and बास भी experience किया तो sound quality wise मुझे यह थोड़ा better side लगे गाई and sound quality काफी clear है आपको अच्छी खासी sound quality मिल जाती है and sound quality wise मैं इनको 9 marks दे रहा हूं loudness इतना ज्यादा नहीं है बट जो voice clarity है वो मुझे पसंद आई बास की बात करूं तो बास भी आपको ठीक ठाक मिल जाता है बास wise मैं इनको 8 marks दे रहा हूं and बास से ज्यादा expectation मत रखना दोजार रुपय में आपको ठीक ठाक बास मिल जाता है बट complain नहीं कर पाएंगे आप इस टाइप का है okay अगर हम बात करें इनके दूसरे features की guys तो यह IPX 7 की rating के साथ आते है waterproof है water resistant नहीं है तो यह जो feature है इनका दूसरे टील बेसे इनको बैटर बनाता है ओके फूर माइक्स दिये हुए है और फूर माइक्स से expectations जो है calling वगरा की वह आपकी increase हो जाती है और वह हम देख लेंगे इस वीडियो के लेटरों पार्ट में कि कितनी अच्छी sound quality यह produce कर रहे है कितना अच्छा आपको sound मिल रहा है इन से ओके और उसके अलावा गाइस यहां पर इनोंने क्लियरली कुछ भी मैंसन नहीं है driver के बारे में कितने mm के आपको driver मिलते हैं और नहीं इनोंने gaming latency के बारे में मैंसन के लेटन से कितनी मिल रही है ओके बैटरी लाइफ की बात करो तो जो है बोल्ट एनकोर आपको 36 आउर्स का बैटरी बैकप देते हैं चार्जिंग भी इनोंने एक मैंसन के लाइक वन आवर टू वन आर्टी मिनिट चार्जिंग है तो आपको चार्जिंग के लिए ज्यादा टाइम यहां पर वेस्ट नहीं करना पड़ेगा चार्जिंग आपको जल्दी मिल जाएगी बैटरी लाइफ भी 36 आउर बोला अगर 36 में 25 आउर का भी बैटरी बैकप मिलता है तो काफी सही है वन टाइम पर सिंगल टाइम पर करते जो की काफी सही है ऑककी बात कर लेते हैं गेमिंग की इनको पर चेश करना चाहें और नहीं करना चाहें अगर और आप मैं अगर मै बात करूं लेके लीए टिैंटी तो लेटेंसी आपको काफी मिल रही है, like over 100 ms यहापे लेटेंसी आपको मिल जाती है, अगर मैं यहापे आपको शो करूँ, like अगर आप यहापे सुन पाएं आवाज, तो लेटेंसी आपको काफी मिल जाती है, वो मुझे थोड़ा प्रोग्लमेटिक लगा, गेमिंग के लिए यह परफेक्ट नहीं, तो जैसा मैंने बताया है, थोड़ा पूट एक्सपिरेंस गया गेमिंग के बारे में, लेटेंसी आपको मिल जाती है, over 100 ms के अराउंड, क्यो मिल जाती है, वोल्यूम भी थोड़ा कम लगा मुझे, okay, but calling में, क्या expectation है, calling के बारे में, क्या आप सोच रहे हैं, वो हम देख लेते हैं, अभी, check कर लेते हैं, call quality, my quality, अगर वो आपकी वर्थित है, तो 200 रुपे के नीचे ही आपके, अच्छे खासे टिर्वेस हो सकते हैं, calling purpose के लिए, तो calling हम देख लेते हैं, अभी, and check कर लेते हैं, कि किस type की call quality आपको इंटिर्वेस से मिल जाते हैं, तो guys, हमने इनका माइक टेस्ट भी कर लिया, calling टेस्ट भी कर लिया, तो अगर आपको आवाज के लिए लिए नहीं सुनाए थी, या आपको आवाज कम आई, या maybe microphone की वज़े से आपको आवाज प्रोपरली नहीं है, तो मैं आपको बता देता हूं, मुझे कैसा इनका experience लग वो मैं आपके साथ share कर देता हूं, तो yeah guys, अगर मैं आपको बता हूं, इनके बारे में, calling के बारे में, calling में मैं इनको 8 marks दे रहा हूं, मुझे इस price range पे one of the best ear buds लगे calling purpose के लिए, reason क्या है, quad mic दिये हूए, environmental noise cancellation भी आपको मिल जाती है, environmental noise cancellation आपको help करेगी, आपको जो दूसर person है, like, दूसरे end person है, उनकी आवाज clearly सुनाई देगी, but, जो quad mic है, वो ठीक था काम कर देते हैं, मैं नहीं बोलूगा, best call quality है, but, under 2000 रुपीज, ये बर्स में, आपको best मिलती है, okay, कोई भी complaint नहीं होगी, आपको इस price range पे, इन ये बर्स की call quality के लिए, but, complaint करने के लिए, और factor हैं, आपके, अब design बोल सकते हैं, लाइकिन को थोड़ा सा, यूज करना, difficult time, कई बारी है, ठंक से, अटेस नहीं होते है, magnetic में, मुझे थोड़ा issue लगा, box quality ठीक है, okay, and, मुझे problem लगी, sound थोड़ी सी low है, gaming के लिए नहीं है, gaming के लिए नहीं बने हैं, आपको देखने को मि average लेने हैं, आपको gaming average लेने हैं, या आपको एक average लेने हैं, जो, like, सभी factor में best fit होते हैं, चाहे, gaming हो, चाहे, cooling हो, बैलेंस, टिर्वर्स लेने हैं, okay, तो वो आपकी मर्जी है, but, यह average आप calling purpose के लिए ले सकते हैं, gaming बिल्कुल नहीं करेंगे, आप offline game कहल सकते हैं, okay, उसके अलावा sound quality decent है, better life decent आपको मिल जाते है, design wise मुझे कोई भी problem नहीं लगे, and one of the unique design या भोल सकते हैं, वो है, okay, कोई भी scratches अगरा यहां पर आपको, इतने देखने को नहीं मिलेगी, जो close to finish में मिलते हैं, तो मुझे यह words काफी सही लगे, and मैं 10 में से इनको 7.5 marks दे रहा हूं, रिकमेंड कर रहा हूं, आपको purchase करने की, and 10.5 marks इनके increase हुए because of cold quality, okay, हम इनका review करेंगे, comparison करेंगे, जो है, अब भी, जो टॉक के, यह words लाँच हो है, BTC1 के साथ, तो आप कहीं मत जाएए, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी ग्याइए, मिल धर ने लिकमेंटर झाएए उसको घ्टियों सुन्ग। यह थिस जुन्गाइए, झाल यह जाग तो, अब भाइए, जानके रहा है, आधं सुन्गाइए, हैश्क्क्षाण ग्यूर्वे, जाएज जाएए, जाहाँ जाल, आखंपक्क्षाण टेंगाईए,